हलो फ्रेंड्स एक बाफिट्स आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है मैं हूँ विश हुआ तो आज के इस वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं कि Microsoft World में header के अंदर अपना logo कैसे लगाते हैं यानि कि मान लीजे कोई logo हमारे पास image form में है और अगर उसे हमें ऐसे header लगाना है तो हम कैसे लगाएंगे Microsoft World पर बेसिक से लेके एडवांस तक के वीडियो देखने के लिए नीचे description में playlist का link दिया है वहां से जाकर के आप वो वीडियो देख सकते हैं तो चली शुरू करते हैं आज का वीडियो तो देखिए अगर हमें header लगाना है header के अंदर अपना logo लगाना है जो कि हमारे पास image form में है तो उसके लिए में क्या करना होगा सबसे पहले header वाले option पर double click करना होगा तो यहाँ पर double click जब आप करेंगे तो देखिए header open हो जाएगा इसी तरीके साबको footer भी open करना है अगर आप footer में लगाना चाहते हैं तो footer में ऐसी double click करेंगे तो footer open हो जाएगा यहाँ पर click करना है तो जब आपका header open हो जाएगा तो यहाँ देखिए एक नया tab आपको दिखाई पढ़ेगा header and footer का यह tab आपको तभी दिखाई पढ़ेगा जब आप header या footer में से कोई एक चीज ओपन करेंगे header and footer open होने के बाद नीचे देखिए बहुत सारे option आपको मिलेंगे और left hand side में हमको जाना है और यह देखिए यह है picture का option इस पे click कर दिजे तो यह आप से पूछा गया कि कौन सी picture आप ऐसे header लगाना चाहते हैं तो यह देखिए यह है हमारा logo जो हमने desktop पर save कर रखा है यहां से left hand side से आप desktop अपना select कर सकते हैं और यह देखिए यह हमारा logo जो हमने image form में desktop पर save कर रखा है आप देख सकते हैं इसको select कर लिया उसके बाद नीचे देखिए insert का option है जैसे ही आप insert option पर click करेंगे तो आपका जो logo है वो image form में यहां देखिए sorry header में आ गया ठीक है अब यहां पर click करके आप इस image को अपने हिसाब से adjust कर सकते हैं अपना logo अपने हिसाब से adjust कर सकते हैं इसको यहां पर adjust कर दिया जितना चाहें जिस size का चाहें आप यहां पर adjust कर सकते हैं उसके बाद बाहर click करते ही यह देखिए यह जो हमारा logo था वो as a header form में यहां पर आ गया अब बस आप page बदलते जाईए आप देखिए यह जो है header हमारा add होता जा रहा है इसी तरीके से हम footer भी add करेंगे अगर हमारे पास कोई logo है जो हम footer में लगाना चाहते हैं तो ठीक है